हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Board Solution पे। तो आज के इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर की कक्षा दसवीं और बारहवीं की वार्षिक परीक्षा होगी या नहीं, इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं पूरा वीडियो। आज का इस वीडियो में आपको पूरी टेंथ और ट्वेल्थ की एग्जाम की डिटेलिंग मिल जाएगी सीजी बोर्ड की। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। जितने भी स्टूडेंट्स चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, सब्सक्राइब जरूर करें और सब्सक्राइब यहाँ पर अपने दोस्तों से भी करवाना है आपको, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर करना है जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। तो वर्तमान समय में लगातार छत्तीसगढ़ में केसेस की संख्या बढ़ रही है ओमिक्रॉन की, कोरोना और वायरस की, तो दोनों से यहाँ पर बहुत लगातार संक्रमण बढ़ने के कारण कई स्कूली छात्र भी पॉजिटिव आ रहे हैं। तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा आपके परीक्षा पर, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे। तो जैसे कि आपकी वार्षिक परीक्षाओं की भी तिथि जारी कर दी गई है, आपका टाइम टेबल भी जारी हो चुका है और यहाँ पर अब आपके जो है प्रवेश पत्र के लिए भी अगले माह जारी होने की बताए संभावना जताई गई है। लेकिन जो शिक्षा बोर्ड है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड माशिमं द्वारा रायपुर, तो इसमें बताया गया है कि जो दसवीं और बारहवीं के छात्र हैं यहाँ पर, तो इनकी संख्या बहुत ज़्यादा भी है और इस कारण जो है यहाँ पर यदि परीक्षा कराई जाएगी ऑफलाइन तो उससे संक्रमण बढ़ सकता है। फिलहाल में जो संक्रमण है लगातार बढ़ रहा है और बच्चे भी लगातार पॉजिटिव आ रहे हैं, तो इस कारण दसवीं और बारहवीं की परीक्षा हो सकता है थोड़ा आगे बढ़ जाए या टल सकती है। बोर्ड परीक्षाएं टलने का कारण जो है कोरोना वायरस संक्रमण हो सकता है, क्योंकि बच्चे पढ़ाई नहीं कर पा रहे, स्कूल भी फिलहाल बंद कर दिए गए, इसके कारण भी बहुत सारी दिक्कतें बच्चों को करने बच्चों के सामने आ रही है। इसके अलावा यहाँ पर जो बच्चे हैं अपनी पढ़ाई ऑनलाइन ही जारी रख रहे हैं, लेकिन ऑनलाइन पढ़ाई उतने अच्छे से वो नहीं कर पाते। कई बार बहुत सारे इश्यू हो जाते हैं, नेटवर्क इश्यू भी आ जाते हैं, मोबाइल फ़ोन वगैरह की बहुत सारी प्रॉब्लम भी हो जाती है। तो ये बढ़ते हुए यदि ओमिक्रॉन केस लगातार छत्तीसगढ़ में बढ़ते हैं तो इससे बहुत सारी मुश्किलें हो सकती है। परीक्षा केंद्र घर के समीप बनाए जा सकते हैं या फिर ज़्यादा परीक्षा केंद्र बनाया जा सकता है जिससे बच्चे यहाँ पर जो है दूर दूर उनको बैठाला जा सके, सोशल डिस्टेंसिंग की जा सके। तो देखिए फिलहाल ये तय नहीं हो पा रहा है कि बच्चे कहाँ से परीक्षा देंगे, क्या उन्हें अपने स्कूल में परीक्षा देना है या फिर अन्य विद्यालय जाना होगा। जैसे कि केंद्र पहले से डिसाइड हो जाते हैं परीक्षाओं के पहले से, परंतु इस बार ऐसा कुछ नहीं हो पाया। ठीक है, तो यहाँ पर अभी फिलहाल कुछ बताना मुश्किल है क्योंकि तीसरी लहर जो है इसका पीक बना हुआ है, कब समाप्त होगा ये कहना मुश्किल भी है। तो इस वर्ष जो है, पिछले वर्ष आपको असाइनमेंट के आधार पर यहाँ पर दिया गया था, जो आपका मूल्यांकन है असाइनमेंट के आधार पर था। इस बार आपके लिए केवल दो असाइनमेंट, कोई भी दो असाइनमेंट करना आपको अनिवार्य है। एक से लेकर छह तक जितने असाइनमेंट है उनमें से केवल दो असाइनमेंट आपको करना अनिवार्य है। तो यहाँ पर वार्षिक परीक्षा हो सकता है आपकी आगे बढ़ जाए या फिर वार्षिक परीक्षाओं को थोड़ा डिले भी किया जा सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो मार्च में आपकी वार्षिक परीक्षा होने वाली है कक्षा दसवीं और बारहवीं, ये ओमिक्रॉन या कोरोना वायरस के कारण थोड़ा आगे पीछे हो सकती है या फिर यहाँ पर मुश्किलें या फिर नया कुछ आ जाए तो यहाँ पर आपके ऑनलाइन एग्जाम या फिर कुछ और तरीका निकाला जा सकता है।
फिलहाल तो आपकी जो परीक्षा है उसमें अभी वक्त है, तो यहाँ पर कुछ जो कॉलेजों की एग्जाम्स है उनको सभी को यहाँ पर ऑनलाइन करने का लिया गया निर्णय है। तो यहाँ पर आज के इस वीडियो में हमने दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं के बारे में देखा किस प्रकार से आपकी वार्षिक बोर्ड परीक्षाओं पर निर्णय अभी आना बाकी है। इसके अलावा आपके जो प्रवेश पत्र है, एडमिट कार्ड है, ये भी अगले महीने जारी हो जाएंगे। तो आज के इस वीडियो में हमने सबको डिस्कस करा। ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नए वीडियो में। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.